दोस्तो कल पवंदीप ने हाइदरबाद में समा बान दिया, एक बार फिर से पवंदीप ने हाइदरबाद के लोगों का दिल जीत लिया जैसा कि आपको पता है कल 3 सितंबर के दिन पवंदीप का लेटिस्ट कॉंसर्ट रखा गया था गाची वॉली हाइदरबाद में जहाँ पर जो उनका परफॉर्मेंस हुआ है, ओ माई गॉड बहुत ही बहतरीन परफॉर्मेंस हुआ है और उनी परफॉर्मेंस से हमारे पास कुछ वीडियो क्लिप्स, कुछ फीडबैक और कुछ मैसेजिस आएं जो जानकर definitely आपको बहुत मजाने वाला है, क्योंकि जो बाते सामने निकल कर आई है, वो बहुत ही दिलचस्प है साथी साथ दोस्तों, अगर आप पवंदीप के फैन हो, तो इस वीडियो को इंड तक देखना क्योंकि आपको इस वीडियो में, जो जो बाते पता लगेगी कल के कॉंसर्ट के बारे में, वो बहुत खास होने वाला है इन फैक्ट, बहुत सारे लोगों का कहना है कि कल के लिटिस्ट कॉंसर्ट में, अरुनिता भी पवंदीप के साथ मौझूद थी तो इसके बारे में भी मैं आपको बताने वाला हूँ, और साथी साथ दोस्तों, एक special information है और वो information ये है कि हमारा जो next video होगा, वो होगा अनुश्का बैनर जी के साथ, Indian Idol Season 12 के contestant के साथ जहां पर हम उनके बारे में जानेंगे और साथी साथ पवंदीप और अरुनिता के बारे में कुछ अंसुनी, कुछ अंकही खास बातों को जानेंगे जो कि definitely आपको बहुत मजा आने वाला है, तो next video का इंतजार करना और साथी साथ, make sure कि आपने चानल को subscribe किया हो तो चलिए दोस्तों, वीडियो को start करते हैं, बताता हूँ मैं आपको पवंदीप के latest concert के बारे में दोस्तों, जैसे कि मैंने वीडियो के starting में कहा कि पवंदीप ने हाईदरबाद में समाबान दिया है और definitely क्या performance दिया है पवंदीप ने और कितने लोग crazy थे पवंदीप के performance के लिए ये सारे की सारे बाते और वीडियो क्लिप्स मैं आपको दिखाने वाला हूँ, क्योंकि हमारे पास Instagram में बहुत सारे वीडियो क्लिप्स आप लोगों के आ चुके हैं क्योंकि दोस्तों मैंने कल के वीडियो में आपसे कहा था कि अगर आप गाची बॉली हाइदराबाद से बिलॉंग करते हो या फिर अगर आप पवंदीप का latest concert देखने जा रहे हो तो definitely ज़रूर inform करना और बहुत सारे हमारे subscriber और viewers ने messages किया है feedback दिया है तो सबसे पहले उन सबी को बहुत बहुत धरनेवाद अब दोस्तों हम बाग करते हैं कल के performance के बारे में जब पवंदीप stage पर उतरता है तो लोगों का कहना है कि वो पागल हो जाते हैं पवंदीप का पहला appearance इतना ज़ादा खास और इतना ज़ादा beautiful होता है साथी साथ बहुत से लोगों का कहना है कि जब पवंदीप ने गाना शुरू किया तो लोग उनके साथ गुन-गुना रहे थें और सभी एक निगाहों से ही पवंदीप को देखे जा रहे थें in fact fans इतने crazy थें कि वो आगे तक पहुँच गए और वो पवंदीप से हाथ मिलाने को बिताब थें उनके साथ selfie लेने को बिताब थे यानि जो इससे पहला वाला concert हुआ था पवंदीप, अरुनिता, साइली और दानिसका उससे कहीं बढ़कर था पवंदीप का ये individual concert ऐसा लोगों का कहना है तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर मैं आपको एक वीडियो क्लिप दिखाता हूँ जहाँ पर लोग काफी crazy दिख रहे हैं पवंदीप से हाथ मिलाने के लिए और साथ ही साथ उनके साथ selfie लेने के लिए तो इस वीडियो क्लिप को इंजवाई कीजिए यहाँ पर दोस्तों आपने देखा कि किस तरीक यह से सारे के सारे लोग पवंदीप से मिलने के लिए उनसे हाथ मिलाने के लिए बिताफ दिख रहे हैं और इतना ही नहीं पवंदीप ने सिर्फ गाया नहीं बलकि कई सारे musical instrument को बजाया भी है और क्या खूब बजाया है उन्होंने गिटार और ड्रम के साथ performance दी और लोगों का कहना है कि जब पवंदीप ड्रम्स बजा रहे थे हैं तो लोग जैसे पागल हो गया है और उनके ड्रम्स के हर एक चाल पर हर एक लोग थिरक रहे थे दांस कर रहे थे और पवंदीप के concert को बहुत ज़ादा enjoy कर रहे थे तो यहाँ पर दोस्तों अपने देखा कि किस तरीके से पवंदीप के concert को लोग enjoy कर रहे हैं पवंदीप के performance को लोग enjoy कर रहे हैं कितने बहतरीन performance पवंदीप दे रहे हैं और कितना मजा आ रहा होगा क्योंकि आपको पता है कि पूरा का पूरा गाची बॉले हाइदरबाद में जहाँ पवंदीप का latest concert organize किया गया था वो पूरा का पूरा house full था तो कितने लोग होंगे और कितना मजाया होगा ये तो आप feel करी सकते हो इनफेक्ट आप में से भी कुछ लोग जरूर गया होंगे अगर गया हो तो please comment section में जरूर बताना साथी साथ दोस्तों कुछ बाते निकल करा रही है अरुनिता से कि पवंदीप के साथ अरुनिता भी वहाँ मौझूद थी क्योंकि निदीमून सिंग ने एक वीडियो कल डाला था जो मैंने अपने स्टोरी पर लगाया है पवंदीप और अरुनिता का काफी cute वीडियो है अरुनिता मोमेंट्स है वो आप मेरे स्टोरी पर जाके देख सकते हो तो बहुत लोगों का कहना है कि जब कल पवंदीप हाइदराबाद में थे तो इसका मतलब है कि यह अगर latest real है या latest video clip है तो definitely अरुनिता भी वहाँ मौझूद होगी तो अभी मैं आपको बता दू दोस्तों कि इससे related कोई भी confirm news नहीं आया है कि अरुनिता कहा है क्योंकि कल से कोई latest तस्वीर अरुनिता की viral नहीं हुई है नहीं हमें मिला है तो ऐसे में बहुत ज़्यादा chances हो जाते हैं कि पवंदीप के साथ अरुनिता भी हो सकती है लेगिन यह अभी confirm नहीं है इसलिए इसके बारे में हम बात नहीं करेंगे चुकि बहुत सारे लोग बहुत सारे इंस्टाग्रामर इन चीज़ के बारे में बात कर रहे है कि पवंदीप के साथ अरुनिता है तो बहुत से लोग मुझे भी मुझे comment section में और messages में पूछ रहते हैं तो मैं आपको कह दो कि यह unconfirmed है कि पवंदीप के साथ अरुनिता मौजूद है या नहीं में भी हो भी सकती है और नहीं भी साथी साथ दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि कल का जो वीडियो है या फिर जो हमारा next वीडियो है वो बहुत ही खास होने वाला है तो make sure कि आपने channel को subscribe किया हो साथी साथ वीडियो को जितना हो सके उतना like करो मैं आपसे एक चीज़ यहाँ पर जरूर रेक्वेस्ट करूँगा कि प्लीज वीडियो को like जरूर करना और comment जरूर करना अगर आप गाची बॉली हाइदरबाद में पवंदीप के latest performance को enjoy किये हो तो तो चलिए दोस्तो आज की इस वीडियो को end करते हैं उमीद है वीडियो से थोड़ी बहुत जानकारी मैं आपको पवंदी अरुनयता के बारे में दे पाया हूँ so please वीडियो को like जरूर करना thank you दोस्तो thank you for watching this video